नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवनी और आज की सबसे बड़ी खबर देश की राजधानी दिल्ली से, जहां दिल्ली में नई शराब नीति की CBI जांच के ऐलान पर जबरदस्त सियासी घमासान छिड़ गया है। Manish Sisodia को जेल जाने का डर सताने लगा है। बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच नॉन स्टॉप जुबानी जंग चल रही है। बीजेपी ने आरोप लगाया कि Kejriwal सरकार ने रिश्वत और कमीशन लेकर फायदा पहुंचाया है। लाइसेंस फीस पर 144 करोड़ रुपए माफ कर दिए गए और जवाब में Kejriwal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी निशाना साधा, कहा कि Manish Sisodia को फंसाने की बीजेपी की ये कोशिश है। यह आशंका वो तीन चार महीने पहले भी जता जता चुके थे। सिसोदिया पर लगे सभी आरोप झूठे हैं, Arvind Kejriwal की ओर से सफाई दी गई। तो CBI जांच के ऐलान के बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या Manish Sisodia जेल जाने वाले हैं? नई एक्साइज पॉलिसी में अनियमितता के मामले में टॉप पॉलिटिकल लेवल पर फाइनेंशियल फ्रॉड के आरोप लगे हैं। आरोपों के मुताबिक टेंडर होने के बाद नियमों में बदलाव कर शराब कंपनियों को फायदा पहुंचाया गया। शराब कंपनियों को फायदे के लिए नियम में कई तरह के बदलाव किए गए हैं। आबकारी मंत्री सिसोदिया ने नियम के विरुद्ध फैसले लिए हैं। कोविड के नाम पर शराब कंपनियों को एक सौ चवालीस दशमलव तीन छह करोड़ की छूट दे दी गई। आरोपों के मुताबिक Kejriwal के संरक्षण में बिना कैबिनेट मीटिंग में यह छूट दी गई है। गैर कानूनी फैसले लेने के बाद 14 जुलाई को कैबिनेट में मंजूरी ली गई थी। LG को कैबिनेट मीटिंग का कैबिनेट नोट बैठक खत्म होने के बाद मिला है। कैबिनेट मीटिंग का एजेंडा 48 घंटे पहले LG को नहीं भेजा गया। आरोप यह भी है कि बिना LG को बताए आबकारी नीति में कई तरह के बदलाव कर दिए गए हैं। अब इन आरोपों के बाद बीजेपी और आम आदमी पार्टी में सियासी जंग अब और तेज हो गई है।
तो अब हमारे देश के अंदर एक नया सिस्टम लागू किया गया है। पहले ये तय किया जाता है कि किस आदमी को जेल भेजना है और फिर उसके खिलाफ एक मनगढ़ंत झूठा केस बनाया जाता है और उसे ज़बरदस्ती जेल भेजा जाता है। एक नया सिस्टम हमारे देश के अंदर अब लागू हुआ है। मीडिया से अभी तक जो मुझे पता चला है कि जो जो ये आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं, मैंने सारा अभी चेक कराया, पूरा का पूरा केस बिल्कुल झूठा है, बिल्कुल झूठा है, उसमें रत्ती भर की भी सच्चाई नहीं है। मैं Manish Sisodia को 22 साल से जानता हूं। सन 2000 में पहली बार मिला था मनीष जी से एक बेहद कट्टर ईमानदार आदमी है, कट्टर देशभक्त आदमी है।
14 जुलाई 2022 यानी सिर्फ एक हफ्ता पहले की बात है, जिसमें कैबिनेट नोट के बिना बिना अप्रूवल के हफड़ तफड़ में, क्योंकि उसमें 48 घंटे का भी समय रहता है, जिसमें नोटिस जारी होने चाहिए, 48 घंटे पहले LG के पास जाना चाहिए, बिना किसी काम के, बिना किसी प्रोसेस को फॉलो किए, बिना किसी नियम और कानून को फॉलो किए हुए एक सौ चवालीस दशमलव दो छह करोड़, मैं एक बार आंकड़ा दोबारा से चेक करके आपको बता देती हूँ, एक सौ one forty four point three six, छब्बीस नहीं छत्तीस करोड़, एक सौ चवालीस दशमलव थ्री थ्री सिक्स तीन छह करोड़ का जो वेवर है, क्या वो Manish Sisodia जी के नेतृत्व में उन कंपनियों को दिया गया बिना नियम बिना कानून का पालन किए? फिर क्योंकि लिकर कार्टेल Delhi में चल रहा है, एक पूरा का पूरा एक गैंग है जो ये माफिया चला रहा है, और इसके दौरान एक सौ चवालीस दशमलव तीन छह करोड़ का उनको जो है एग्जेम्पशन दी गई है लाइसेंस फी पर, जिसमें कि कोई अप्रूवल, कोई कैबिनेट नोट, कोई ऑथराइज्ड एजेंसी, किसी का किसी को इसमें जोड़ा नहीं गया।
और अब इस पूरे मामले को लेकर आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। बीजेपी नेता मीनाक्षी लेखी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर Kejriwal सरकार से पाँच सवाल पूछे हैं। मीनाक्षी लेखी ने कहा कि बिन कानूनी मंजूरी 144 करोड़ की छूट दी है, 30 करोड़ रुपए कंपनी को वापस किया, विदेशी बियर पर छूट क्यों दी है, ये सवाल दागा गया है। ब्लैक लिस्टेड कंपनी को ठेके दिए और शराब कंपनियों को फायदा सीधा सीधा दिया गया है। इस पर Kejriwal दलील दे रहे हैं कि उन्होंने चार महीने पहले ही ये बता दिया था कि सिसोदिया को जेल भेजने की साजिश रची जा रही है। जवाब में बीजेपी पूछ रही है कि ब्लैक लिस्टेड कंपनी को आखिर ठेके क्यों दिए गए हैं। तो ये पाँच सवाल मीनाक्षी लेखी की ओर से पूछे गए, जिस पर Arvind Kejriwal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जवाब दिया।
अभी थोड़ी देर पहले मीडिया से मुझे पता चला कि इन लोगों ने Manish Sisodia जी के खिलाफ कोई केस भेजा है CBI को, और बहुत जल्दी कुछ दिनों के अंदर CBI मनीष जी को गिरफ्तार करने वाली है। मैंने तो आपको तीन चार महीने पहले ही बता दिया था, इनके लोगों ने हमें बताया था कि मनीष जी को ये गिरफ्तार करने वाले हैं, जल्दी गिरफ्तार करने वाले हैं, तीन चार महीने पहले बताया था।
मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसके बाद अपने कई भाषणों में, असेंबली में मैंने कहा था कि ये मनीष को गिरफ्तार करने वाले हैं।
एक ब्लैक लिस्टेड कंपनी है खाओ गली। खाओ गली नाम की जो ब्लैक लिस्टेड कंपनी है उसको इन्होंने दो जोन्स के ठेके दिए हैं। दो जोन्स के अंदर ब्लैक लिस्टेड कंपनी को ठेका कैसे दिया, इसकी भी एक्सप्लेनेशन ये Kejriwal जी तथ्यों के साथ दें तो आ, हम सबको ईमानदारी का सर्टिफिकेट असेस करने में मदद होगी। एक कार्टलाइजेशन जो है टेंडरिंग प्रोसेसेस के अंदर कार्टलाइजेशन बंद होती है कि हम चार पांच लोग तय कर लें आपस में कि हम चार पांच कंपनियां फ्लोट करेंगे और उसी के आधार पर मिलजुल के हेराफेरी करके हम इकट्ठे टेंडरिंग में उतरे और टेंडरिंग प्रोसेस में कि इसको मिले तो मैं पार्टनर, मेरे को मिले तो ये पार्टनर, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो अवैध है, इलीगल है, गैर कानूनी।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।